सुप्रभात प्यारे बच्चों, भक्तिन पाठ में आज भक्तिन और मेरे बीच में सेवक स्वामी का संबंध है, यह कहना कठिन है। लेखिका को इस बात में कठिनाई अनुभव होती है कि वो भक्तिन को अपनी नौकरानी कह सके। क्यों? क्योंकि ऐसा कोई स्वामी नहीं हो सकता जो इच्छा होने पर भी सेवक को अपनी सेवा से हटा न सके, और ऐसा कोई सेवक भी नहीं सुना गया जो स्वामी के चले जाने का आदेश पाकर अवज्ञा से हंस दे। तो स्वामी और सेवक में आपने देखा होगा, नौकर और मालिक में एक फर्क होता है। क्या होता है कि जब भी कोई मालिक चाहता है अपने नौकर को सेवा से हटा सकता है, लेकिन यदि कोई मालिक अपने नौकर को कहे कि तू यहाँ से चला जा और वो वहीं खड़ा खड़ा हंसे, तो इससे आप क्या मानेंगे कि वो उस पर फर्क पड़ा उसका, उस बात का? शायद नहीं पड़ा। तो इतनी नज़दीकी आ गई थी भक्तिन में और महादेवी वर्मा में कि जैसे कि दो सगी बहनों में होती है, तो लगता नहीं था कि ये दोनों में जो रिलेशन है वो किसका है, एक नौकरानी और एक मालकिन का है। तो ऐसा कोई स्वामी नहीं हो सकता जो इच्छा होने पर भी सेवक को अपनी सेवा से हटा न सके, और ऐसा कोई सेवक भी नहीं सुना गया जो स्वामी के चले जाने का आदेश पाकर अवज्ञा से हंस दे। तो बीच का जो फर्क था वो प्रायः मिट चुका था। भक्तिन को नौकर कहना उतना ही असंगत है जितना अपने घर में बारी बारी से आने वाले अंधेरे और उजाले को। भक्तिन और नौकर, भक्तिन को नौकर कहना उतना ही असंगत है, असंगत मतलब गलत होगा, जितना अपने घर में बारी बारी से आने जाने वाले अंधेरे उजाले और आंगन में फूलने वाले गुलाब और आम को सेवक मानना। तो यहाँ पे तीन उपमाएं प्रस्तुत की गई हैं भक्तिन के प्रति। पहली उपमा में है कि जैसे घर में आने वाले और जाने वाले अंधेरे उजाले को नहीं रोका जा सकता, जैसे आंगन में खिलने वाले गुलाब को खिलने से नहीं रोका जा सकता, ठीक है, तो वैसे ही भक्तिन जो थी वो उस परिवार का एक अभिन्न हिस्सा बन गई थी। वे जिस प्रकार एक अस्तित्व रखते हैं, ये उपमाएं जिस तरह से अपने वजूद को रखती हैं, जिसे सार्थकता देने के लिए ही हमें सुख दुख देते हैं, उसी प्रकार भक्तिन का स्वतंत्र व्यक्तित्व अपने विकास के परिचय के लिए ही मेरे जीवन को घेरे हुए है। तो भक्तिन को अपने जीवन के लिए बहुत ही अनिवार्य मानती है महादेवी वर्मा। वो मानती हैं, उनका मानना है कि भक्तिन उनके जीवन का एक अभिन्न हिस्सा है, और जैसे कुछ चीज़ों को हम अपने जीवन से जुदा नहीं कर सकते, वैसे ही मेरे लिए भी यह मुश्किल है कि मैं भक्तिन को अपने जीवन से जुदा कर पाऊँ।
तो इस तरह से भक्तिन जो थी महादेवी वर्मा यानी लेखिका के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई थी, एक अभिन्न अंग बन गई थी। अब आते हैं पृष्ठ संख्या अस्सी पर। परिवार और परिस्थितियों के कारण स्वभाव में जो विषमताएं उत्पन्न हो गई हैं उनके भीतर से एक स्नेह और सहानुभूति की आभा फूटती रहती है। अब आपको पता है कि भक्तिन कितनी विषम परिस्थितियों में रही, चाहे वो उसका मायका हो या उसकी ससुराल हो, हर जगह उसने विषमता को भोगा था। इसलिए उनके भीतर से जब आदमी ऐसी परिस्थितियों से गुजरता है उससे अपेक्षा नहीं की जाती कि उसके अंदर कुछ इस तरह के भाव होंगे जिसमें स्नेह और सहानुभूति जैसी चीज़ होंगी, लेकिन उसके बावजूद भी भक्तिन के अंदर से वो सहानुभूति और स्नेह टपकता रहता था। इसी से उसके संपर्क में आने वाले व्यक्ति उसमें जीवन की सहज मार्मिकता ही पाते थे। जो भी व्यक्ति उसके संपर्क में आता था वो पाता था कि उसमें एक माँ जैसा भाव है, उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा सहज मार्मिकता है। उदाहरण के लिए छात्रावास की कुछ बालिकाएं हैं। छात्रावास की बालिकाओं में से कोई अपनी चाय बनवाने के लिए दहली पर बैठी रहती है, कोई बाहर खड़ी मेरे लिए बने नाश्ते का चखकर नाश्ते को चखकर उसके स्वाद की विवेचना करती रहती है। मेरे बाहर निकलते ही सब चिड़ियों के समान उड़ जाती हैं। पास में एक हॉस्टल है महादेव वर्मा के घर के पास में, वहाँ की जो लड़कियाँ हैं हॉस्टल में रहती हैं कन्याएं, वो अक्सर महादेव वर्मा के यहाँ आती जाती रहती हैं। उनके भोजन में से, उनके नाश्ते में से कुछ थोड़ा बहुत खा भी लेती हैं। और जैसे ही महादेव वर्मा बाहर निकलते हैं तो ऐसे उड़ जाती हैं झट से सारी लड़कियां, जैसे कि चिड़िया उड़ जाती हैं किसी के आने से। और जैसे ही महादेव वर्मा वापस अपने घर में आती हैं, लड़कियां फिर वापस आ जाती हैं, क्योंकि उनका ये जो आना जाना था इसका सबसे बड़ा कारण था भक्तिन उनको आने जाने देती थी। तो उसके अंदर जो थी एक ममता थी, ममता सुलभ स्नेह और सहानुभूति उन बच्चियों के प्रति उनके मन में थी। उन्हें आने में रुकावट ना हो, संभवतः इसी से भक्तिन अपना दोनों जून का भोजन सवेरे ही बनाकर ऊपर के आले में रख देती है, तो ताकि उन लड़कियों की दिन भर वो देखभाल कर सके, उनके लिए आवश्यक उनकी इच्छा के अनुरूप कुछ बना सके। इसलिए वो प्रतिदिन अपना जो भोजन है उसको वो सुबह ही दोनों समय का भोजन बना करके ऊपर के आले में रख देती है, जगह होती है। और खाते समय चौके का एक कोना धोकर पाक छत के सनातन नियम से समझौता कर लेती है। साथ ही साथ वो कभी भी ये नहीं करती कि साफ सफाई ना करे, जहाँ खाना बनता है उस जगह की वो विशेष रूप से साफ सफाई रखती है।
मेरे परिचितों और साहित्यिक बंधुओं से भी भक्तिन का विशेष, भक्तिन विशेष परिचित है। तो क्योंकि महादेवी वर्मा तो एक लेखिका थी, तो ज़ाहिर सी बात है उनके यहाँ पे जो आने जाने वाले लोग होंगे वो भी उनके कार्यक्षेत्र से जुड़े हुए, साहित्य से जुड़े हुए लोग होंगे, उनको अपना बंधु कहती है। उनके प्रति भक्तिन के सम्मान की मात्रा मेरे प्रति उनके सम्मान की मात्रा पर निर्भर है। बच्चों वाक्य पे ध्यान देंगे, ये एक स्केलिंग दी गई है, उनके प्रति भक्तिन के सम्मान की मात्रा, यानी भक्तिन उन परिचितों का, साहित्यिक बंधुओं का उतना ही सम्मान करती है जितना कि मेरे प्रति उनके सम्मान की मात्रा, जितना वे लोग मेरा सम्मान करते हैं। यानी बाहर से आने वाले उन परिचितों में से यदि कोई मेरा बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है तो भक्तिन उसका रिस्पेक्ट ज़्यादा करती है, और यदि उन परिचितों में से कोई मेरे, मेरा उतना सम्मान नहीं करता है तो भक्तिन भी उसका उतना सम्मान नहीं करती है। तो तराजू के तोल के वो सम्मान देती है, और सद्भाव उनके प्रति मेरे सद्भाव से निश्चित होता है। इस संबंध में भक्तिन की सहज बुद्धि विस्मित कर देने वाली है। उसने इतनी साइकोलॉजी कहाँ से पढ़ी है, इतना उसको ज्ञान कहाँ से है, वो कैसे समझ जाती है कि आने वाला जो व्यक्ति है वो मेरी मालकिन को कितना रेस्पेक्ट देता है ताकि मैं भी उसको उतना दूं। तो मैं किस तरीके से वो इस चीज़ को समझ जाती है, ये मेरे लिए बड़ा आश्चर्य वाली बात है। वह किसी को आकार, प्रकार और वेशभूषा से स्मरण करती है और किसी को नाम के अपभ्रंश द्वारा। अब क्योंकि उसको सबके नाम तो याद नहीं है, सारे कवियों लेखकों के जो मेरे पास में आते थे, इसलिए वो प्रायः उनको याद रखती है कि कौन कैसे कपड़े पहनता है, और उस कपड़े पहनने के अंदाज से ही वो बताती है कि वो आए थे आज, वो जो इस तरह के कपड़े ऊट ऊट पटांग कपड़े पहनते हैं। और ये भी बताती थी कि वो जो लंबे लंबे बाल वाले हैं वो आए थे। तो इस तरह से क्या है कि वो वेशभूषा और आकार प्रकार से उनका स्मरण करके लेखिका को बताती है, या कभी-कभी किसी का नाम लेने की कोशिश करती है तो वो क्योंकि गांव की रहने वाली है ना भक्तिन, इसलिए वो शुद्ध नाम नहीं ले पाती, अपभ्रंश रूप में नाम लेती है, थोड़ा सा बिगाड़ के नाम बोलती है। कवि और कविता के संबंध में उसका ज्ञान बड़ा है। तो जैसे आदमी के पास में हम रहेंगे, कोई नौकर यदि किसी इलेक्ट्रिशियन के पास में रहेगा तो वो इलेक्ट्रिशियन का काम सीख लेगा उसके साथ साथ रहते हुए, और यदि कोई किसान के पास में रहेगा नौकर तो वो किसानी का काम सीखेगा। ठीक वैसे ही कविता जो मैडम थी भक्तिन, वो कविताएं लिखती थी, इसलिए उनके पास में रह करके भक्तिन का जो कविता से संबंधित ज्ञान है उसमें भी वृद्धि होती है। पर आदर भाव नहीं, लेकिन उसका कविता में इंटरेस्ट नहीं है, शायद वो कविता को, कविता लेखन के क्षेत्र को उतना ज़्यादा आदर नहीं देती। उसके बाद हाँ, किसी के लंबे बाल और अस्त व्यस्त वेशभूषा देखकर वह कह उठती है, का हो कवित लिखे जानत है, और तुरंत ही उसकी अवज्ञा प्रकट हो जाती है। तब वो कुछ करिए धरिए ना, बस गली गली गाउत बजाउत फिरी हैं। अरे ये क्या कविता लिखना जानेंगे, ढंग देखो इनके, लगते हैं कहीं से कवि किसी, इनके लक्षण हैं कवि के, अरे सारा दिन गलियों में गाते बजाते फिरते हैं। तो इस तरह से कविता के प्रति उसका आदर भाव नहीं है।
पर उस सब पर सबका दुख उसे प्रभावित कर सकता है, लेकिन वो एक बहुत ज़्यादा इमोशनल सेंसिटिव स्त्री है। विद्यार्थी वर्ग में से कोई जब कारागार का अतिथि हो जाता है तब उसे उस समाचार तब उस समाचार को व्यथित भक्तिन बीता बीता भरे लड़कन का जहल कलजुग रहा तौन रहा परले हुई जाई उनकर माई का बड़े लाट तक लड़े का चाही कहकर दिन भर सबको परेशान करती है। तो वो दूसरों के दुख में दुखी हो जाती है, क्योंकि ये वो समय था जब देश की आज़ादी के लिए नवयुवक जो जवान थे, कॉलेजों में पढ़ने वाले, वो जेल में जा रहे थे। तो जब कोई जेल में जाता था विद्यार्थी, तब वो बड़ी दुखी हो जाती थी और कहती थी, अरे क्या ज़माना आ गया, छोटे छोटे बच्चे, क्या कलयुग आ गया है, बच्चों को भी जेल में डाल दिया, अरे उनकी माँ को तो बड़े बड़े लाट साहब से जाके लड़ना चाहिए। यह कहकर सबको दिन भर परेशान करती थी। बापू से लेकर साधारण व्यक्ति तब सबके प्रति भक्तिन की सहानुभूति एक रस मिलती है। यानी कोई बड़ा हो या छोटा हो, चाहे कोई शोहरत वाला हो या कोई अनजान हो, सबके प्रति उसका जो भाव था सहानुभूति का, वो एक रस था, एक समान था। इनके संस्कार ऐसे हैं कि वह कारागार से वैसे डरती है जैसे यमलोक से। ऊंची दीवार देखते ही वह आंख मूंद कर बेहोश हो जाना चाहती है। जैसे ही कहीं जेल की ऊंची ऊंची दीवार उसको दिखती है तो वो डर जाती है, मानो कि बेहोश हो जाने वाली हो। उसकी यह कमजोरी इतनी प्रसिद्धि पा चुकी है कि लोग मेरे जेल जाने की संभावना बता बता कर उसे चिढ़ाते रहते हैं। कहते हैं लोग उसको, देख तेरी मैडम है ना, ये भी बड़ा उठा मचाती है, ये भी जेल चली जाएगी। तो चिढ़ जाती है इस बात से। वह डरती नहीं, यह कहना असत्य होगा। इस तरह के वाक्य बच्चों कई बार आ गए हैं, यह कहना असत्य होगा, वह डरती नहीं, पर डर से भी अधिक महत्व मेरे साथ का ठहरता है। अब वो मेरे जेल जाने से डरती नहीं, लेकिन उसको डर है तो केवल इस चीज़ का कि अगर मैं जेल चली गई तो वह अकेली मेरे बिना कैसे रहेगी। चुपचाप मुझसे पूछने लगती है कि वह अपनी कैद होती साबुन से साफ कर ले, जिससे मुझे वहाँ उसके लिए लज्जित ना होना पड़े। वो कहती है, हाँ मैडम मैं भी चलूँगी साथ में, कितनी धोतियाँ काफ़ी रहेंगी, मैं साफ़ करके ले चलूँ, मुझे भी तो वहाँ कपड़े पहनने पड़ेंगे आपके साथ साथ। क्या क्या सामान बांध लें जेल के लिए जिससे मुझे वहाँ किसी प्रकार की असुविधा ना हो, फाइल, कागज़, पेन, पेंसिल, क्या क्या चाहिए। ऐसी यात्रा में किसी को किसी के साथ जाने का अधिकार नहीं है। देखो जब <clears throat> जेल यात्रा होती है किसी को तो सज़ा एक को ही होती है, घर के सारे थोड़े जाते हैं, और ना जेलर उसको सबको लेगा, जिसने अपराध किया केवल उसको लोग लेगा। तो ऐसी यात्रा पर किसी के साथ जाने का किसी को अधिकार नहीं। यह आश्वासन भक्ति के लिए कोई मूल्य नहीं रखता। यदि मैं उसको समझाती हूँ जेल में अगर जाएगा तो वही तो जाएगा जिसने गलती की हो, दूसरा थोड़ा ही जाएगा कोई, तो वो मानती नहीं उस बात को। वह मेरे न जाने की कल्पना से इतनी प्रसन्न नहीं होती। अच्छा बच्चों थोड़ा जल्दी कर रहे हैं इसको। जितनी अपने साथ न जा सकने की संभावना से अपमानित है। यदि मैं साथ लेकर न जाऊँ तो उसको अपमान महसूस होगा। भला ऐसा अंधेर हो सकता है जहाँ मालिक वहाँ नौकर, मालिक को ले जाकर बंद कर देने में इतना अन्याय नहीं, पर नौकर को अकेले मुफ्त छोड़ देने में पहाड़ के बराबर अन्याय है। मालिक जेल में बंद हो और नौकर घर पे मजे मारे, ये तो अच्छी बात नहीं है, ऐसा उसका विचार था। ऐसा अन्याय होने पर भक्तिन को बड़े लाट तक लड़ना पड़ेगा और भक्तिन तो बड़े लाट तक लड़ेगी इस काम के लिए कि क्यों मेरी मालकिन को बंद कर दिया, मुझे खुला छोड़ दिया। किसी की माई यदि बड़े लाट तक नहीं लड़ी तो नहीं लड़ी, पर भक्तिन का तो बिना लड़े काम चलने वाला नहीं है। ऐसे विषम प्रतिद्वंदियों की स्थिति कल्पना में भी दुर्लभ है, तो भक्तिन जैसी स्त्री की कल्पना बड़ी मुश्किल है। मैं प्राय सोचती हूँ कि जब ऐसा बुलावा आया पहुंचेगा जिसमें न धोती साफ करने का अवकाश रहेगा, न सामान बांधने का, न भक्तिन को रुकने का अधिकार होगा, न मुझे रोकने का, तब चिरविदा के अंतिम क्षणों में यह देहातीन वृद्धा क्या करेगी और मैं क्या करूंगी। यदि ईश्वर की ओर से बुलावा आ गया तो वो आपको पता ही है अंतिम बुलावा होता है किसी व्यक्ति के जीवन का। यदि मैं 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 ईश्वर के पास पहले चली जाऊं या भक्तिन पहले चली जाए तो हम में से जो भी यहाँ रहेगा उसके लिए कितना मुश्किल होगा समय काटना, इसकी कल्पना करने से मुझे थोड़ा सा डर लगता है। तो चिरविदा के अंतिम क्षणों में यह देहातीन वृद्धा क्या करेगी और मैं क्या करूंगी, जो भी यहाँ रहेगा वो कैसे अपना समय काटेगा एक दूसरे के बिना, ये सोचने की बात है। और बच्चों अंत हो जाता है कहानी का यहाँ। भक्तिन की कहानी अधूरी है, पर उसे खोकर मैं इसे पूरी नहीं करना चाहती। तो मैं भक्तिन को किसी भी कीमत पर अपने मन से, अपने जहन से जुदा नहीं करना चाहती। तो ठीक है बच्चों, ये पाठ का समापन, बहुत बड़ा पाठ था, पूरा हो गया। आगे इसके प्रश्नोत्तर की विवेचना भी आपको भेजी जाएगी और साथ ही साथ धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।